सभी का उत्कर्ष के एमपीपीएससी यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। अभी हाल में ही जब हम बात करें करंट अफेयर्स की या पॉलिटी रिलेटेड बहुत बड़े इवेंट की, तो आप सभी को याद रहना चाहिए अबाउट न्यू पार्लियामेंट। जी हाँ, 1921 का जो लुटियंस दिल्ली था, ठीक है, जो लुटियन ने दिल्ली बनाया था, जो एक नया कैपिटल बन के तैयार हुआ था ब्रिटिश इंडिया के एम्पायर के दौरान, जब 1911 में आप सभी को याद होगा कि दिल्ली दरबार बैठा था और वहां पे शिफ्टिंग ऑफ कैपिटल हुई थी। जी, आपका जो कलकत्ता कैपिटल हुआ करता था उसको कर दिया गया था दिल्ली, और उस समय तैयार हुई थी लुटियंस दिल्ली, नई दिल्ली, जिसमें एक पार्लियामेंट भी हुआ करता था, जो आज की डेट में ओल्ड पार्लियामेंट है या संविधान सदन इसका नया नाम रखा गया है। माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसका नाम अब ऐसा कर दिया है। तो इस बार के प्रीलिम्स के लिए या कोई भी कोई भी पेपर हो आपका, ठीक है, उसमें नए पार्लियामेंट से बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो आज मैं आयुष पांडे उत्कर्ष की तरफ से कुछ ऐसे क्वेश्चंस लेके आया हूं जो नए पार्लियामेंट पे या पार्लियामेंट के बारे में डिजाइन किए गए हैं और अल्टीमेटली हम उस क्वेश्चंस के थ्रू अपने एग्जाम की तैयारी को इस टॉपिक से कंप्लीट करेंगे। ये एक स्पेशल सीरीज है पॉलिटी की जो आपको न्यू पार्लियामेंट के बारे में तैयार करेगी। चलिए, तो सबसे पहला क्वेश्चन हम देख लेते हैं, ये आपके सामने है। When was the first meeting in the new parliament building of the India held? मैं आपको चार से पांच सेकंड देता हूं, आपको बताना है कि जो नया संविधान, सॉरी नया पार्लियामेंट बना है, नया संसद बना है, न्यू पार्लियामेंट, इस बिल्डिंग की पहली मीटिंग कब हुई थी? इस बिल्डिंग की पहली मीटिंग हुई थी 19 सितंबर 2023 को। ये डेट याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। 19 सितंबर 2023 को आप सभी को पता होना चाहिए इस नए पार्लियामेंट की फर्स्ट मीटिंग हुई थी। सर, इसका फाउंडेशन स्टोन या इसका जो काम शुरुआत हुई थी वो कब हुई थी? 10 दिसंबर 2020। प्लीज याद रखिएगा, 10 दिसंबर को, टेंथ ऑफ दिसंबर 2020 को इसका फाउंडेशन स्टोन ले किया गया था। इसका इनॉग्रेशन किया गया था 28 मई 2023 में। 28 मई 2023 में इसका इनॉग्रेशन किया गया था और इसकी पहली मीटिंग 19 सितंबर 2023 को हुई थी। ये तीनों डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, किसी भी मध्य प्रदेश या दिल्ली लेवल के या नेशनल लेवल के एग्जाम के लिए आप सभी का ये तैयार होना चाहिए। तो फाउंडेशन स्टोन कब ले किया गया था? 10 दिसंबर को। 28 मई 2023 को इनॉग्रेशन हुआ था और पहली मीटिंग 19 सितंबर को हुई थी। ठीक है, ये 2020 याद रखिएगा जब फाउंडेशन का काम शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन यदि हम बात करें इसी से related, what is the shape of new parliament building? जो नई पार्लियामेंट बिल्डिंग बनी है उसका शेप कैसा है? मैं आपको 3 से 5 सेकंड तक देता हूं आप इस क्वेश्चन का सही आंसर देने के लिए।
जो अभी पुरानी संसद है या पार्लियामेंट है वो सर्कुलर है और इस बार की जो बनाई गई है वो है ट्रायंगुलर। आप देख सकते हैं नई सांसद की पिक्चर आप सभी के सामने है, ट्रायंगुलर। ऐसा माना जाता है हिंदू धर्म में कि ट्रायंगल शुभ का प्रचारक होता है और ट्रायंगल का एरिया ज्यादा अच्छी तरह यूज हो सकता है, इसीलिए इनके जो डिजाइनर है, मैं नाम अभी नहीं बता रहा हूं, आगे जाके जब क्वेश्चंस में पता चलेगा कि ये डिजाइनर का नाम क्या है, उनका ये कहना है कि ये डिजाइन सबसे अप्रोप्रिएट थी जिसका एरिया भी अच्छी तरह यूज किया जा सकता था, प्लस हमारे यहाँ पे त्रिकोण जो होता है वो बहुत शुभ माना जाता है हिंदू धर्म के हिसाब से। तो याद रखिएगा जो नई पार्लियामेंट बिल्डिंग है वो ट्रायंगुलर है, ठीक है, देखा जा सकता है तो ये बेसिकली एक ट्रायंगल की तरह है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। आप सभी को पता होगा नई पार्लियामेंट बिल्डिंग के उद्घाटन में या इनॉग्रेशन में एक सिक्का रिलीज किया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा। मैं आपको फिर बताऊं, जिस दिन नया पार्लियामेंट की बिल्डिंग इनॉग्रेट हुई थी उस दिन नरेंद्र मोदी जी ने एक रुपए कमेमोरेट करने के लिए चालू किया गया था। वो कितने रुपए का कॉइन है जिसमें इनॉग्रेशन के दौरान कमेमोरेट किया गया था? हमारे देश के अमृत काल चल रहा है 75 इयर्स का, प्लीज याद रखिएगा 75 इयर्स से लेके 100 साल तक के इस पीरियड को अमृत काल कहते हैं। तो न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग की जब इनॉग्रेशन चल रही थी, ठीक है, तो 75 रुपीस का एक कॉइन को इनॉग्रेट किया गया है just to commemorate this new parliament building. ये 75 रुपीस का एक सिक्का है और ये आपके पार्लियामेंट की इसमें एक इंस्क्रिप्शन है। तो प्लीज याद रखिएगा वो कौन सा रुपए का कॉइन है जिसको कमेमोरेट करने के लिए नरेंद्र मोदी जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अनवील किया है, वो है रुपए 75। 75 रुपए का एक कॉइन अनवील किया गया है। ये सब question related to new parliament है, उससे आसपास की पेरिफेरल नॉलेज के लिए है। आप बहुत अच्छी तरह इसके नोट्स बना लीजिएगा और अल्टीमेटली आपको फायदा होगा किसी न किसी एग्जाम में अगले एक दो साल में, ठीक है। क्या पता 17 दिसंबर के प्रीलिम्स में भी आपको काम आ जाए। Next question, under which project has the new parliament house been constructed? वो कौन सा ऐसा प्रोजेक्ट है मिनिस्ट्री का, ठीक है, ministry of housing urban affairs का, जिसके थ्रू ये नया पार्लियामेंट, नया राष्ट्रपति भवन, एक नया रोड, एक पूरा डिजाइन क्रिएट किया जा रहा है, रीडेवलपमेंट प्रोग्राम। तो याद रखिएगा न्यू पार्लियामेंट रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट नहीं, द्वारका नोएडा प्रोजेक्ट नहीं, ये है central vista redevelopment project. Please याद रखिएगा Ministry of housing and urban affairs 2019 में, ministry of housing affairs, housing and urban affairs 2019 में सेंट्रल विस्टा प्लान को पेश करती है गवर्नमेंट के सामने। ये जो न्यू पार्लियामेंट बना गया है ये इसी सेंट्रल विस्टा रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट के अंतर्गत बनाया गया है। ये देखिए, ये ओल्ड पार्लियामेंट है, ठीक है, सर्कुलर पेज का। ये न्यू पार्लियामेंट है ट्रायंगल का। राष्ट्रपति भवन, पीएम का न्यू रेसिडेंस, न्यू ऑफिस, ठीक है, India at 75, MPs office, museum, new parliament, central secretariat, India Gate, supreme court को ने भी इसको बीच में ग्रीन सिग्नल का इशू हुआ था। ये सब चीज आपके सामने है, तो प्लीज याद रखिएगा ministry of housing and urban affairs 2019 के अंतर्गत सेंट्रल विस्ता प्लान के अंतर्गत ये बनाया गया है आपका न्यू पार्लियामेंट। और भी रीडेवलपमेंट प्रोग्राम्स होंगे। और आप सभी को मैं बता चुका हूं 10 दिसंबर 2020 से इसका काम चालू हुआ था, 28 मई को इनॉग्रेशन किया गया और 19 सितंबर को पहली मीटिंग की गई। और जब इनॉग्रेशन हुआ था तो साथ ही साथ 75 रुपए का एक कॉइन भी इनॉग्रेट किया गया। ये सब चीजें याद रखिएगा। अगला सवाल आप सभी के सामने, इस न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग के आर्किटेक्ट कौन है? नई पार्लियामेंट बिल्डिंग के आर्किटेक्ट मैं तो नहीं हूं, अभी इतना बड़ा आदमी तो नहीं बना हूं मैं, आप सबका प्रेम और प्यार मिलता रहे तो मैं तो नहीं ही हूं, ठीक है। एडवर्ड लुटियंस पुराने वाले आ, पार्लियामेंट के हो सकते हैं। अब बात फंसती है चंद्रकांत सोमपुरा और विमल पटेल में। मैं हो नहीं सकता फिलहाल तो, ठीक है, आगे जाके आप यू नेवर नो, ठीक है। एडवर्ड लुटियंस, एडवर्ड लुटियंस आपके पुराने दिल्ली या नई दिल्ली के बारे में आपने जो भी पढ़ा होगा, लुटियंस दिल्ली, जितनी भी पुरानी बिल्डिंग्स हैं गवर्नमेंट की 1920s में जो बनी थी, ये लुटियंस ने डिजाइन की थी। इसके अलावा आप यदि राम मंदिर के बारे में जानते ही होंगे, तो राम मंदिर को डिजाइन किसने किया है? राम मंदिर, अयोध्या का जो राम मंदिर है उसको डिजाइन किसने किया है? चंद्रकांत सोमपुरा। तो थोड़ा ये आइडिया रखिएगा, मान लीजिए इनकेस क्वेश्चन आ जाता है। आपका यहां पे सही आंसर होगा विमल पटेल। जी हां, विमल पटेल जी, 2019 पद्मश्री। प्लीज याद रखिएगा, विमल पटेल जी जिनको 2019 में पद्मश्री से भी नवाजा गया है, पद्मश्री अवार्डी विमल पटेल जी 2019, इन्होंने न्यू पार्लियामेंट की आर्किटेक्चर को फाइनलाइज किया है। ये एक कंपनी से बिलोंग करते हैं, जिस कंपनी के बारे में भी आपको थोड़ी देर बाद पता चल जाएगा। तो इनकी कंपनी के ये जो इसके एम्प्लॉय ग्रुप है, इन्होंने डिजाइन किया है नया पार्लियामेंट हाउस। तो याद रखिएगा, विमल पटेल को पद्मश्री मिला कब? 2019 को। ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो तैयार रहिएगा। और नई पार्लियामेंट बिल्डिंग को आर्किटेक्ट कौन है? विमल पटेल जी।
न्यू पार्लियामेंट की डिजाइन किसने प्रिपेयर की, वो कौन है जिसने प्रिपेयर किया है न्यू पार्लियामेंट की डिजाइन? मतलब विमल पटेल जी इनमें से कौन सी कंपनी में काम करते हैं? अदानी में, पटेल डिजाइन्स में, एचसीपी डिजाइन्स में या भारत डिजाइन पे? तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूं आंसर होगा एचसीपी डिजाइन्स। प्लीज याद रखिएगा आंसर होगा HCP designs. Vimal Patel of HCP designs has been prepared और प्रिपेयरिंग और हैज बीन प्रिपेयर्ड, ठीक है, the new parliament design of the India. ठीक है, इस चीज को बहुत अच्छी तरह याद रखिएगा, HCP designs. Next question, who built the new parliament building? ये जो नई पार्लियामेंट बिल्डिंग है पटेल जी ने डिजाइन किया, एचसीपी डिजाइन कंपनी है, लेकिन ये बनाया किसने? सेंट्रल विस्टा लिमिटेड, ये तो भाई रीडेवलपमेंट प्रोग्राम है 2019 का, जिससे नए ऑफिसेज बनेंगे, ठीक है, दिल्ली को रीडेवलप करने का बात है, जो भी गवर्नमेंट ऑफिसेज हैं। पटेल कंस्ट्रक्शन विमल पटेल जी का है, एलएनटी या टाटा प्रोजेक्ट? तो ये आंसर याद रखिएगा Tata projects, Tata projects limited, ये है न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग को बनाने वाली कंपनी। डिजाइन एचसीपी डिजाइन ने किया था, लेकिन इसको बनाया है टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड ने। प्लीज याद रखिएगा इस नई पार्लियामेंट को किसने बनाया है? टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यू पार्लियामेंट का एरिया कितना है? मतलब कितने एरिया में पूरी की पूरी न्यू पार्लियामेंट बनाई गई है? पैंसठ हजार किलोमीटर स्क्वायर, पचपन हजार, seventy five thousand, eighty five thousand. याद रखिएगा पैंसठ हजार, पैंसठ हजार किलोमीटर में आपका न्यू पार्लियामेंट बनाया गया है। ये एक बेसिक आइडिया है जो टाइम्स ऑफ इंडिया से लिया गया है, एक कटिंग है, ठीक है। फोर स्टोरी स्ट्रक्चर है पार्लियामेंट, चार स्टोरी स्ट्रक्चर है जिसमें चौसठ हजार पांच सौ स्क्वायर मीटर, ठीक है, इसके बारे में आप देख सकते हैं टोटल एरिया है। सिटिंग कैपेसिटी 1200 के आसपास है, 970 करोड़ का प्रोजेक्ट था। एस्टिमेटेड कंप्लीशन 2022, 2023 में इसका इनॉग्रेशन कर दिया गया। ये एक सेंट्रल विस्टा रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट का पार्ट है। टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड ने इसका कंस्ट्रक्शन का बिड जीता था, इसने बनवाया है, ठीक है। क्या क्या है इसमें? एक कॉन्स्टिट्यूशन हॉल है जो हेरिटेज ऑफ इंडिया डेमोक्रेसी बताएगा, एमपीज के लिए लॉन्ज है, लाइब्रेरी है, मल्टीपल कमेटी रूम्स हैं, डाइनिंग एरिया है, पार्किंग स्पेस है, ठीक है। इसमें कोई भी सेंट्रल हॉल नहीं होगा, प्लीज याद रखिएगा। जिस तरह लोकसभा, राज्यसभा और दोनों की ज्वाइंट सिटिंग के लिए एक सेंट्रल हॉल था जहां पे हमारी आजादी की पहली स्पीच जवाहरलाल नेहरू जी ने दी थी, ये वही जगह है जहां पे संविधान बना था। सेंट्रल हॉल ओल्ड पार्लियामेंट का ज्वाइंट सिटिंग होती है लोकसभा की, वहीं पे संविधान बना, वहीं पे 15 अगस्त की जो फेमस स्पीच है आपकी जवाहरलाल नेहरू की, ठीक है, टायरेस्ट विद destiny. ये वाला जो सेंट्रल हॉल है न्यू हॉल में या न्यू पार्लियामेंट में ये मिसिंग है। न्यू लोकसभा का जो चैम्बर है, जो नया लोकसभा की जगह डिसाइड की गई है न्यू पार्लियामेंट में, उसी में ज्वाइंट सिटिंग हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। न्यू पार्लियामेंट का जो लोकसभा का चैम्बर है वहां पे न्यू सेंट्रल हॉल क्रिएट किया गया है, इसमें सेंट्रल हॉल नहीं है, ठीक है। ऐसी कुछ चीजें याद रखिएगा, आपके काम आ सकती हैं। नेक्स्ट, ओल्ड बिल्डिंग, जो पुरानी पार्लियामेंट हाउस थी जिसको संविधान सदन कहते हैं अब, उसको किसने किया था डिजाइन? सर एडविन लुटियंस ने किया था, ये सब जानते हैं। लॉर्ड इरविन ने इनॉग्रेट किया था, प्लीज याद रखिएगा। जैसे आज इनॉग्रेशन किए हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, वैसे ही पुरानी ओल्ड बिल्डिंग लॉर्ड इरविन कौन थे सर? गवर्नर जनरल थे भैया, गवर्नर जनरल थे, या वाइसरॉय बोल दीजिए आप इनको। Governor general viceroy of India Lord Irwin ने पुरानी पार्लियामेंट को क्या किया था? इनॉग्रेट किया था। डिजाइन किसने किया था? एडवर्ड लुटियन और सर हर्बर्ट बेकर, दोनों ने मिलके। तो प्लीज याद रखिएगा आंसर डी होगा। हर्बर्ट बेकर जी को मत भूल जाइएगा, वो भी एक आर्किटेक्ट थे जो लुटियंस के साथ काम कर रहे थे। तो मैंने क्या बताया, पुरानी बिल्डिंग, पुरानी पार्लियामेंट्री बिल्डिंग एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर दोनों ने डिजाइन की है, ठीक है। इनॉग्रेट किसने की थी? Governor general viceroy Lord Irwin. चलिए, ये है एडवर्ड लुटियंस, ये है हर्बर्ट बेकर और ये है अभी के पार्लियामेंट के डिजाइनर श्री बिमल पटेल जी, जिनको 1999 में क्या मिला था? पद्मश्री मिला था। पुरानी पार्लियामेंट की बात करें तो 1921 में इसको स्टार्ट किया गया था, ठीक है। 1911 में शिफ्टिंग ऑफ था, शिफ्टिंग ऑफ कैपिटल अनाउंस किया गया था दिल्ली दरबार में। 1921 को स्टार्टिंग हुई थी ये बनने की ओल्ड पार्लियामेंट। 12 फरवरी 1921 को फाउंडेशन स्टोन रखा गया था पुराने पार्लियामेंट का, 1921 12 फरवरी। 27 में कंप्लीट हुई थी। इसको डिजाइन किसने किया था? लॉर्ड इरविन ने डिजाइन, सॉरी इनॉग्रेट किसने किया था? Lord Irwin. डिजाइन किसने किया था? Edwin Lutyens and Herbert Baker ने। ये एक सर्कुलर डिजाइन है और इसका नया नाम है संविधान सदन, संविधान सदन, ठीक है, प्लीज याद रखिएगा संविधान सदन। तो ये कुछ डेटाज ओल्ड पार्लियामेंट का याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कितनी सीट होंगी लोकसभा की नए पार्लियामेंट बिल्डिंग में? आप सभी को पता है कि 1971 आप सभी को पता होगा 1971 के सेंसस के बाद डीलिमिटेशन को फ्रीज किया गया है, डीलिमिटेशन को फ्रीज किया गया है। कब तक? 2026 तक। 1971 सेंसस पे लोकसभा राज्यसभा की सीट को डिलिमिट जो कमीशंस होती हैं वहां पे फ्रीज कर दिया गया है 2026 तक। मतलब आगे के सेंसस के हिसाब से जो सीट का वापस से डिलिमिटेशन होता है, ठीक है, चेंजेस होती है, उसको फ्रीज करके रखें। क्यों? इसका एक बेसिक आइडिया आपको पता होना चाहिए। जो फैमिली प्लानिंग के पॉलिसीज थे वो साउथ इंडिया तो अच्छी तरह इंप्लीमेंट कर ली, लेकिन नॉर्थ इंडिया ने इसको अच्छी तरह इंप्लीमेंट नहीं किया। मतलब नॉर्थ इंडिया की पॉपुलेशन अभी भी ग्रो कर रही है एक अच्छे रेट पे, लेकिन यहां पे साउथ इंडिया पे पॉपुलेशन स्टैग्नेंट हो गई है। अब आपको पता है डेमोक्रेसी में जो सीट होती है वो पीपल्स रिप्रेजेंटेशन पे होती है। जैसे यूपी सबसे ज्यादा पॉपुलेशन, सबसे ज्यादा सीट, जो यूपी जीत गया वो देश जीत गया, आप बोलते ही हो लोकसभा में। तो ऐसा हो जाएगा आगे जाके, यदि हम इन दोनों सिनेरियो को देखें, साउथ इंडिया की सीट कम हो जाएंगी, नॉर्थ इंडिया की बढ़ जाएंगी। ये सब, ये सब चीज को स्टेबलाइज करने के लिए 1971 के बाद जितने भी सेंसस हुए हैं उसको फ्रीज किया गया है कि जब तक 2026 तक देखा जाएगा, ठीक है, कि क्या ये रेशियो को मेंटेन किया गया, और अल्टीमेटली उसके बाद लोकसभा सीट बढ़ाई जाएंगी। तो आज की डेट में जो भी लोकसभा सीट्स है वो 543 सीट्स जो हैं वो 71 सेंसस के हिसाब से हैं, लेकिन लोग बढ़ रहे हैं, कम्युनिटी का रिप्रेजेंटेशन बढ़ रहा है, अब तो लड़कियों का भी रिप्रेजेंटेशन आ गया है, तो ओबीसी सीट्स बढ़ रही हैं, ये इशू रहता है। तो अब हमारे नए लोकसभा में 888 सीट्स की बात है। प्लीज याद रखिएगा, जो नया पार्लियामेंट है उसमें लोकसभा की कितनी सीट्स बनाई गई हैं? 888। प्लीज याद रखिएगा, जो नई लोकसभा की सीट है, ठीक है, वो 888 डिजाइन की गई है नई पार्लियामेंट में। ये आप नई पार्लियामेंट का लोकसभा का फोटो देख रहे हैं, और इसको एकदम पीकॉक की तरह बनाया गया है, जैसे पीकॉक के फेदर्स होते हैं ना, ये देखिए पीकॉक के फेदर्स की तरह डिजाइन किया गया है। मतलब आपसे पूछा जाए कि नए पार्लियामेंट में लोकसभा की कितनी सीट्स है? 888। इसका डिजाइन किस तरह है? पीकॉक की तरह। इसका डिजाइन किस तरह है? पीकॉक की तरह। प्लीज याद रखिएगा, लोकसभा के सीट्स 888 है और इसकी डिजाइन है पीकॉक की तरह। अब हम बात करें कि राज्यसभा की अब कितनी सीट हो जाएंगी न्यू पार्लियामेंट में, नए पार्लियामेंट में राज्यसभा की कितनी सीट्स हो जाएंगी, तो राज्यसभा की सीट्स हो जाएंगी 384। प्लीज याद रखिएगा, राज्यसभा की सीट्स हो जाएंगी 384। और ये जो राज्यसभा की फोटो आप देख पा रहे हैं, ये जो राज्यसभा की फोटो आप देख पा रहे हैं, ये लोटस डिजाइन में बनाया गया है, ठीक है, ये लोटस डिजाइन में बनाया गया है और इसकी थीम याद रखिएगा लोटस। मान लीजिए आप पे क्वेश्चन आता है Lok Sabha peacock theme, Rajya Sabha lotus theme, Rajya Sabha कितनी सीट्स 384 और वहां पे आपने लोकसभा में क्या देखा 888। तो ऐसी कुछ डेटा का बहुत अच्छी तरह ख्याल रखिएगा, इस तरह क्वेश्चन एग्जाम्स में, डिफरेंट एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यू पार्लियामेंट के डोर का नाम बताइए। ज्ञान द्वार, शक्ति द्वार, कर्म द्वार। जी हां, तीनों द्वार सही हैं। आपके न्यू पार्लियामेंट में आप मेजरली तीन द्वार देख सकते हो, ज्ञान द्वार, शक्ति द्वार, कर्मा द्वार, कर्म द्वार। तो इसको आंसर डी सही होगा। यदि आगे बढ़ते हैं तो आप देखेंगे सभी सही है। ये एक सेंट्रल विस्टा का रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट का पूरा एक फोटो है। ये देखिए, ये सेरेमोनियल एंट्रेंस है, कोई सेरेमनी के लिए एंट्रेंस होगी, ठीक है। ये कॉन्स्टिट्यूशनल हॉल बनाया गया है जहां पे डेमोक्रेसी की आ, बहुत सारी थीम्स रहेंगी, ठीक है। यहां पे आपका कोर्टयार्ड बनाया गया है जिसमें एक बनियन ट्री है, बनियन ट्री है इस कोर्टयार्ड में, ठीक है। सेंट्रल लॉन्ज है, ठीक है। ये आप यहां से डोर्स देख रहे हैं, ऑफिस रूम्स देख रहे हैं, राज्यसभा का चैम्बर देख रहे हैं 384, पुराने में 250 था, लोकसभा में 8884 सीट्स हैं जो पहले 550 था, ठीक है। लोकसभा किसकी तरह है? पीकॉक की तरह, और राज्यसभा की थीम क्या है आपकी दोस्त? ये लोटस की तरह है। तो ये आप एक देख सकते हो बेसिक डिजाइन, पॉज करके यहां पे आप ये सेंट्रल विस्टा का डिजाइन देख सकते हो। यही पार्लियामेंट का एक स्नीक पीक है इनसाइड वाला, ठीक है। चलिए, तो ये कुछ चीजों को जरूर याद रखिएगा। इस तरह से जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे मैं आपके सामने सभी लेके आया हूं विथ पिक्चर्स, जिससे आपको ये चीजें याद रहें। एक ही वीडियो न्यू पार्लियामेंट के बारे में सब चीज डन। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं सेंगोल। आप सभी ने सुना होगा सेंगोल जो इंस्टॉल की गई है, जो सेंगोल नए पार्लियामेंट में लोकसभा स्पीकर के बगल में इसको इंस्टॉल किया गया। मतलब सेंगोल एक डंडी की तरह एक स्ट्रक्चर है, ठीक है, जिसको कहां रखा गया है? लोकसभा, जो नई लोकसभा है वहां जब स्पीकर बैठते हैं उसके बगल में इसको इंस्टॉल किया गया है। ये जो सेंगोल की प्रथा है ये कौन से डायनेस्टी से है? चोला डायनेस्टी। प्लीज याद रखिएगा चोला डायनेस्टी।
C R C R Rajagopalachari ये आपके पहले इंडियन वाइसरॉय थे, ठीक है, और इनके बाद कोई भी वाइसरॉय नहीं बना। वाइसरॉय की सीट को एबॉलिश करके प्रेसिडेंट की सीट बनाई गई। लॉर्ड माउंटबेटन के बाद, आजादी के बाद भी लॉर्ड माउंटबेटन ही रहे। उसके बाद सी राजागोपालचारी को बनाया गया वाइसरॉय ऑफ इंडिया, ठीक है। उसके बाद वाइसरॉय की सीट हटा के प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की सीट बन जाती है और पीएम का इलेक्शन होता है 52 में, ठीक है। तो याद रखिएगा सेंगोल की प्रथा चोला डायनेस्टी से आई है। सी आर राजा गोपालचारी ने जवाहरलाल नेहरू जी को सजेस्ट किया था कि जब ट्रांसफर ऑफ पावर हो रही थी तो सेंगोल इंस्टॉलेशन के बारे में इसी प्रथा को आगे बढ़ाया गया है, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये है Sengol. Sengol has been established in the Lok Sabha by Shri Narendra Modi ji, the Prime Minister of India, near Lok Sabha speaker seat. Lok Sabha के स्पीकर सीट के पास सेंगोल को एस्टेब्लिश किया गया है by the Prime Minister Narendra Modi, जिन्होंने इनॉग्रेट किया था। ये वो सेंगोल है जो आपको दिख रहा है, यहाँ नंदी जी हैं, सबसे टॉप में नंदी जी हैं, ठीक है। प्योरिटी, ट्रुथ, ठीक है, इसको डिपिक्ट करते हैं। ये रहा आपका पूरा सेंगोल के बारे में डिजाइन में जो आपको आइडिया होना चाहिए। During the Chola era Sengol was considered as a sacred symbol of authority, ठीक है, सो सैक्रेड सिंबल ऑफ अथॉरिटी माना जाता था, ठीक है। चोला किंग्स के पास ये एक साइन ऑफ लेजिटिमेसी की तरह यूज किया जाता था। राजा जी के एफर्ट्स के बाद सेंगोल को सिंबलाइज किया गया था in the transfer of power, मतलब जब लॉर्ड माउंटबेटन या ब्रिटिश एम्पायर ने ट्रांसफर ऑफ पावर की थी इंडियन हैंड्स में, तो सेंगोल का ट्रांसफर किया गया था। इसी को हमने अभी न्यू पार्लियामेंट में भी इंस्टॉल किया है। मद्रास के एक ज्वेलर ने इसको बनाया था ड्यूरिंग द इंडियाज इंडिपेंडेंस, जो लॉर्ड माउंटबेटन को हैंडओवर वाली कहानी जो मैंने बताई, ठीक है। तो याद रखिएगा ये भारतीय सिविलाइजेशन ऑफ पास्ट या Indian civilization of past Chola dynasty से बिलोंग करता है। भारत, भारतीय सिविलाइजेशन, कितना अच्छा शब्द है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं अशोक स्तंभ नेशनल एम्बलम पार्लियामेंट बिल्डिंग के ऊपर इंस्टॉल किया गया है। पार्लियामेंट बिल्डिंग के सबसे ऊपर एक नेशनल एम्बलम अशोक स्तंभ इंस्टॉल किया गया है। ये कितने किलोग्राम का है? प्लीज याद रखिएगा ये 9500 किलोग्राम का है और इसकी हाइट है 20 फीट। ये जो बिल्डिंग आप देख रहे हैं न्यू पार्लियामेंट की, उसके ऊपर एक अशोक स्तंभ को इंस्टॉल किया गया है। इस अशोक स्तंभ की वेट कितना है सर? 9500 केजी। सर इसकी हाइट कितनी है? ये है 20 फीट।
और इसको संभालने के लिए एक स्टील का फ्रेमवर्क बनाया गया है जिससे ये गिर ना जाए। वो कितने किलोमीटर, वो कितने उसका बनाया गया है केजी का, पैंसठ सौ केजी का। मतलब न्यू पार्लियामेंट के ऊपर एक सिक्सटी फाइव हंड्रेड केजी का एक स्ट्रक्चर है स्टील का, इसके ऊपर ये नाइन्टी फाइव हंड्रेड केजी का एक अशोक स्तंभ इंस्टॉल किया गया है। इसका वेट और हाइट आपके सामने स्क्रीन पे है, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन वनडे के एग्जाम में, ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन एसएससी बैंकिंग में भी आ सकते हैं, पीएससी में इनकेस अभी करंट अफेयर्स में तो आ सकते हैं, तो तैयार रखिएगा ऐसे क्वेश्चन। जितने भी रिलेटेड क्वेश्चंस हैं मैं सब आपके सामने लेके आया हूं इस एक यूट्यूब वीडियो में। अगला क्वेश्चन, वो पहला बिल कौन सा है जिसको नई पार्लियामेंट बिल्डिंग में पास किया गया? वो पहला बिल, पहला ऐतिहासिक बिल जो नई पार्लियामेंट में पास किया गया वो है नारी शक्ति वंदन एक्ट। ये वही है 106 अमेंडमेंट एक्ट, 106th amendment act, जिस 106 अमेंडमेंट एक्ट से अब इनेबल कर दिया गया है, देखिए मिला नहीं है, मेरी बात समझिएगा, इनेबल कर दिया गया है कि अब लोकसभा में, विधानसभा में, दिल्ली की असेंबली में one third at least, at least one third, at least one third seats किसकी होंगी? वुमेन्स की होंगी। 106 अमेंडमेंट एक्ट इनेबल करता है एक प्रोविजन को कि कभी भी चाहो तो सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाई करके एक तिहाई सीट, वन थर्ड सीट लोकसभा में, विधानसभा में और दिल्ली की लेजिस्लेटिव असेंबली में वन थर्ड सीट वुमेन्स के लिए आरक्षित रिजर्व कर सकता है। कब होगा? 2026 के बाद होगा। कैसे होगा? सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाई कर देगी। तो प्लीज याद रखिएगा 106 अमेंडमेंट एक्ट ने वन थर्ड वुमेन रिजर्वेशन दिया नहीं है अभी तक, इन्फोर्स होना बाकी है और सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाई कर देगी, लेकिन इनेबलिंग प्रोविजन डाल दिया गया है थ्रू 106 अमेंडमेंट एक्ट। राज्यसभा में नहीं होगा, राज्यसभा में वन थर्ड अमेंडमेंट मत दे आना। लोकसभा में एससी एसटी रिजर्वेशन है, ठीक है, विधानसभा में भी है, एमपी में लोकसभा 29, ठीक है, 29 में से 6 और 4, 6 एसटी 4 एससी, ठीक है। ऐसे ही 230 विधानसभा सीट, 35 47, 47 एसटी, 35 शेड्यूल कास्ट। राज्यसभा में 11 सीट है, 11 नॉन रिजर्व्ड है। राज्यसभा में रिजर्वेशन मत दे आना, एससी एसटी को नहीं मिला तो तुम लड़कियों को कहां दे के आ रहे हो, ठीक है, गलती मत करना भैया, ठीक है। तो नारी वंदन एक्ट आप सभी को पता होगा, लोकसभा में 543 सीट्स हैं, ठीक है, मौजूद लड़कियां जो इलेक्ट होके आती हैं वो कितनी है? 82। और नारी शक्ति वंदन के बाद कितनी हो जाएंगी? 181। अभी कितनी सीट्स है? 543। वन थर्ड निकालोगे 181 आएगा। लेकिन यही सीट जब 888 हो जाएगी या कुछ भी हो जाती है डिलिमिटेशन द्वारा, उसका वन थर्ड निकालेंगे, ये ऐसा हो जाएगा। नारी वंदन एक्ट या 106 अमेंडमेंट एक्ट, ये दोनों ऐतिहासिक बिल पास हुए हैं स्पेशल सेशन में। ये पहला सेशन था आपका न्यू पार्लियामेंट का। तो इस पूरे वीडियो में मेरी कोशिश है कि जो एक करंट अफेयर्स आपके सामने आया था न्यू पार्लियामेंट के बारे में, उसकी छोटी से लेके मोटी बातें सभी आपके सामने रख दूं इस वीडियो में। होप आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा, तो इसको जरूर शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, Subscribe कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स को बताइएगा, नोट्स बना लीजिएगा। और ऐसा क्वेश्चन यदि आता है और आपसे छूटता है तो मैं बुरा मान जाऊंगा। तो चलिए और ऐसी क्लासेस में लेके आता रहूंगा। Thank you.